नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों देखिए, आज हमारे पास ये एम्पलीफायर जो हमने पूरी तरीके से कनेक्ट कर रखा है, तो यहाँ पर ये अभी एक नॉर्मल एम्पलीफायर है, जैसे हम यूज करते हैं उस तरीके का एक नॉर्मल एम्पलीफायर है। देखिए तो यहाँ पर देखिए मैं अभी सॉन्ग को चेंज करके दिखाता हूँ, ये देखिए। तो अभी दोस्तों ये यहाँ पर एक नॉर्मल एम्पलीफायर है, लेकिन हम चाहते हैं कि जो हमारे पास ये बीस तीस आईसी का बोर्ड है, इसका जो bass filter है, अगर हम इसको यूज करें तो यूज करने के बाद हम इसके वो जो है एक हम subwoofer की तरह यूज कर सकते हैं पूरे एम्पलीफायर को। लेकिन वहाँ पर हमें इस बोर्ड के अंदर कनेक्शन कैसे करने होंगे, तो कनेक्शन के लिए हमें सिंपली तीन जो है पॉइंट चाहिए। पहला सप्लाई, दूसरा इनपुट, तीसरा आउटपुट। अब यहाँ पर वो कनेक्शन देखिए किस तरीके से होंगे। देखिए सप्लाई के लिए आप यहाँ पर ट्रांसफार्मर लगाना होगा बारह जीरो बारह। यहाँ पर हमें जो है सिर्फ पैंतालीस अट्ठावन को ऑन करना है, तो यानी कि हम इसमें कोई सा भी ट्रांसफार्मर लगा सकते हैं, आधे एम्पियर का, एक एम्पियर का, दो एम्पियर का, क्योंकि हमें एम्पियर तो उस ट्रांसफार्मर के अंदर चाहिए ही नहीं, सिर्फ इसको बारह जीरो बारह की सप्लाई देनी है हमें इस सर्किट को। तो यहाँ पर हम बारह जीरो बारह का आधा एम्पियर, एक एम्पियर या दो एम्पियर का कोई भी ट्रांसफार्मर लगा देंगे। फिर बात आ जाती है कि जो हम कार्ड की इनपुट देंगे वो हम कहाँ पर देंगे, तो कार्ड की इनपुट हमें वहीं देनी है जहाँ पर हम इस जो हमारा बोर्ड है इसके कनेक्शन जहाँ लगाते हैं। तो यहाँ पर ये काम कैसे करेगा, देखिए ये जो कनेक्शन हमारे लेफ्ट और राइट के हम जब यहाँ लगाएंगे तो यहाँ से देखिए सीधा यहाँ पर जा रहे हैं, और यहाँ पर देखिए दो रजिस्टेंस लगी हुई है, ये देखिए ये बाईस के रजिस्टेंस लगी हुई है। देखिए अब ये बाईस के रजिस्टेंस जो है ये सीधा होके हमारे पैंतालीस अट्ठावन के अंदर इनपुट देती है, यानी कि जो हमारा ब्लूटूथ किट की ऑडियो है वो हमारे पैंतालीस अट्ठावन में चली जाती है। और पर bass filter करने के बाद फिर देखिए यहाँ पर ये दो प्रिंट शॉर्ट है, फिर यहाँ से होने के बाद यहाँ पर आती है और यहाँ से आके फिर इस देखिए वन यू एफ पचास वोल्ट के कैपेसिटर पे आके और यहाँ से आउट हो जाती है। तो हमें सिंपली यहाँ का इनपुट और यहाँ का आउटपुट यूज करना है और सप्लाई यूज करनी है। अब देखिए यहाँ पर अभी मैं आपको सुनाता हूँ कि अभी तो ये नॉर्मल सॉन्ग है जो यहाँ पर हमारा जो म्यूजिक और साउंड सब कुछ आ रहा है। तो यहाँ पर मैं आपको कोई सॉन्ग चला के दिखाता हूँ, उससे जो है आपको पता लग जाएगा, क्योंकि देखिए अभी तो ये खाली मेरे पे म्यूजिक वाली जो है मेमोरी कार्ड है, तो मैं यहाँ पर आपको कोई सॉन्ग चला के दिखाता हूँ और फिर हम उसको जो है subwoofer में कन्वर्ट करेंगे, यानी कि जो इसका bass filter है उसका यूज करके फिर हम उसको चे-, चेक करेंगे वो किस तरीके से हम उसे यूज में ले सकते हैं। तो देखिए दोस्तों हमने मेमोरी कार्ड लगा लिया है, अब मैं आपको सॉन्ग चला के दिखाता हूँ, फिर हम इसको subwoofer में कन्वर्ट करेंगे। तो ये देखिए,
धरती बदले रंग
तो यहाँ पर हमने देखिए म्यूजिक चला दिया है। अब यहाँ पर हम इसका जो bass filter है उसको यूज करके यहाँ पर खाली हम इसको subwoofer में bass filter के अंदर कन्वर्ट करेंगे। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम जो वायर लगाते हैं वो लगाते हैं यहाँ पर सप्लाई की वायर। तो ये हम देखिए, ये हमारी बारह, ये बारह वोल्ट हो गई और ये हो गई हमारी बारह, हम यहाँ लगा देते हैं, ये हमारी बारह हो गई और यहाँ पर हम जीरो लगा देते हैं। यानी कि जो हमने ये ट्रांसफार्मर यूज करा है, ये रहा जो होम थिएटर में यूज होने वाला ट्रांसफार्मर है, उससे हमने इसको सप्लाई दे दी है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, पहले इसको हम यहाँ पर बंद कर लेते हैं। अब यहाँ पर ब्लूटूथ किट की जो हमने ऑडियो अभी एम्पलीफायर को दे रखी थी, इसको हम निकाल देते हैं। ये हमने यहाँ से निकाल दी और ब्लूटूथ किट के अंदर हम एक्स्ट्रा जो कनेक्टर है उसको लगा देते हैं। ये देखिए एक्स्ट्रा कनेक्टर लग गया हमारा ब्लूटूथ के अंदर। अब यहाँ पर हमें जो है ब्लूटूथ किट के अंदर लेफ्ट, राइट और बीच वाला ग्राउंड है। तो यहाँ पर हम इसको इसी तरीके से कनेक्ट करेंगे जैसे हम वॉल्यूम कनेक्ट वॉल्यूम के तार लगाते हैं। तो पहले हम यहाँ पर लगा देते हैं लेफ्ट, फिर ये हो जाता है हमारा ग्राउंड जो उसका सामने वाला प्रिंट है, और ये हो जाता है हमारा राइट। तो इसके कनेक्शन देखिए इस तरीके से हमने इसके कनेक्शन कर दिए। मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये जो हमारी ब्लूटूथ किट के कनेक्शन है, यहाँ पर देखिए लेफ्ट हो गया, फिर राइट हो गया, फिर ग्राउंड हो गया। यानी कि ये तो ब्लूटूथ किट के जो हमारा जो म्यूजिक है पहले जाएगा इस बोर्ड के अंदर पैंतालीस अट्ठावन से फिल्टर होने के बाद फिर हम यहाँ से आउटपुट लेंगे। अब आउटपुट के लिए हमने यहाँ पर एक और कनेक्टर लिया है, देखिए थ्री पिन का कनेक्टर है। अब यहाँ पर हम लगा के देख लेंगे कि जो हमारा ग्राउंड है वो कहाँ है। तो हमारा जो ग्राउंड पॉइंट है वो पिन नंबर वन है यहाँ पर। तो हम क्या करेंगे, जो हमारा पिन नंबर वन है उसको हम यहाँ लगा देंगे। अब यहाँ पर जो हमारा bass filter होता है वो मोनो होता है, तो हम क्या करेंगे, लेफ्ट और राइट दोनों ऑडियो जो है, जो हमारा मैंने अभी आपको कैपेसिटर दिखाया था जो आउट हो रहा था, उस कैपेसिटर के पास लगा देंगे। ये देखिए, ये हमारा कैपेसिटर के पास लग गया लेफ्ट और राइट, क्योंकि ये मोनो है। इस तरीके से लगा दिया। अब ये वाला कनेक्टर लगा देंगे हम यहाँ पर एम्पलीफायर के अंदर। यानी कि इस बोर्ड का हमने सिर्फ bass filter को यूज करा है, बाकी और इस बोर्ड के अंदर हम कोई भी चीज़ यूज नहीं करेंगे। अब यहाँ पर हम इस बोर्ड को जो है इस तरीके से कर देते हैं साइड में, जो हमारा कोई भी शॉर्टिंग वगैरह इसके अंदर ना हो। तो यहाँ पर आप देखिए कम कनेक्शन हमारे कंप्लीट हो गए हैं। ये देखिए, अब हम इसको दोबारा से चालू करते हैं। तो यहाँ पर मैं जो है ये देखिए सीरीज बोर्ड का यूज कर रहा हूँ। ये हमारा सीरीज बोर्ड है, क्योंकि कभी भी आप कोई नए कनेक्शन करते हैं तो वहाँ पर आप सीरीज बोर्ड का ही यूज करें, उससे जो है आपका सर्किट कभी भी ख़राब नहीं होगा। अब मैं इसे यहाँ पर पावर दे देता हूँ। तो हमारे जो है ट्रांसफार्मर के वायर और इसके वायर दोनों के हम लगा देते हैं। तो देखिए हमने पावर दे दी है यहाँ पर, हमारे जो पावर है इसके अंदर आ चुकी है।
अब यहाँ पर देखिए, तो मैं इसको मैन में कर देता हूँ क्योंकि सीरीज के अंदर ये ज़्यादा देर काम नहीं करेगा। अब देखिए यहाँ पर, तो यहाँ से देखिए अब जो साउंड है वो ख़त्म हो चुका है और हमारा इसका साउंड मैं कम कर लेता हूँ। तो आपने देखा दोस्तों, हमने सिर्फ इसका जो है bass filter को यूज करा है, यानी कि जो इसका bass filter है उसका यूज करा है, बाकी और हमने किसी चीज़ का यूज नहीं करा है। तो यहाँ पर अब देखिए, अब यहाँ पर जो है इसका जब हम bass filter को यूज करेंगे, अब देखिए यहाँ पर साउंड आ चुका है और मैं साउंड को बढ़ाता हूँ। तो ये वाला वायर हमारा यहाँ टच हो गया था, इसको यहाँ से हटा देते हैं। तो अब देखिए दोबारा चालू हो गया, यानी कि ये जो हमारा ग्राउंडिंग पॉइंट था ये हमारे आईसी के माइनस वाले पॉइंट पे चला गया था। तो देखिए सीरीज का होने का यही फ़ायदा है। मैंने अभी बोर्ड को सीरीज में लगा रखा था, सीरीज बल्ब हमारा ग्लो हो गया था, यानी कि सीरीज के अंदर हमारा सर्किट ख़राब नहीं होता है। ये हमेशा याद रखें कि अभी आप कोई भी टेस्टिंग करते हैं तो वहाँ पर सीरीज के अंदर ही करें। अब यहाँ पर देखिए मैं इसका साउंड करता हूँ, ये देखिए, अब देखिए हमारा सिर्फ bass filter यूज हो रहा है। और अगर हमारा नॉर्मल एम्पलीफायर अभी चल रहा होता तो उसके अंदर साउंड यहाँ पर जो हमारा अभी सॉन्ग था वो भी साथ में आता है। देखिए, तो इसको मैं बंद कर देता हूँ। तो आपने देखा कितने ही आसान तरीके से हम जो है किसी भी किसी भी होम थिएटर बोर्ड का bass filter को यूज कर सकते हैं। सिर्फ तीन कनेक्शन करने हैं, सप्लाई, इनपुट और आउटपुट, और पूरा bass filter उसका यूज कर सकते हैं। अगर उसके अंदर आईसी भी ना हो तो भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो इसकी आईसी आए वहाँ पर आप चाहे निकाल भी सकते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिर्फ bass filter को यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों मेरी ये जानकारी आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को जरूर दबाना। मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।